नमस्कार साथियों, polytechnic pathshala में आप सभी का स्वागत है। सेकंड सेमेस्टर में Analog Electronics आपको पढ़ाया जा रहा है, जिसमें आज आपको पहला चैप्टर पढ़ाएंगे। उस चैप्टर का नाम है Semiconductor Diode. ठीक है, इसमें सबसे पहले हम आपको इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर पढ़ाएंगे। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, निज अर्धचालक, निज अर्धचालक, इसे प्योर सेमीकंडक्टर भी बोलते हैं, प्योर सेमीकंडक्टर भी बोलते हैं। ठीक है, प्योर सेमीकंडक्टर मतलब शुद्ध अर्धचालक बोलते हैं। कितनी शुद्धता पाई जाती है? One ratio ten to the power ten, मतलब इसे इतना अधिक शुद्ध बनाया जा सकता है कि उसके ten to the power ten परमाणु में केवल एक ही परमाणु दूसरा होगा। समझ में आया? अब जैसे कोई जर्मेनियम का क्रिस्टल ले लिए, ठीक है, तो जर्मेनियम के ten to the power ten atoms में कोई एक एटम आपको दूसरे मटेरियल का मिल सकता है। ठीक है, तो इतना काफ़ी हद तक शुद्ध बनाया जा सकता है। तो ये हमारा क्या होता है, प्योर सेमीकंडक्टर होता है। प्योर सेमीकंडक्टर में आप कह सकते हैं कि किसी प्रकार की कोई भी अशुद्धि, इम्प्योरिटी नहीं मिली होती है। ठीक है, इम्प्योरिटी नहीं मिली होती है। अब देखिए जो प्योर सेमीकंडक्टर है, प्योर सेमीकंडक्टर या फिर सेमीकंडक्टर जो होता है उसमें कोवैलेंट बॉन्ड होता है। सेमीकंडक्टर में कौन सा बॉन्ड होता है? सेमीकंडक्टर में कोवैलेंट बॉन्ड होता है, कोवैलेंट बॉन्ड होता है, सहसंयोजक बंध होता है। इसमें सभी इलेक्ट्रॉन जो है कोवैलेंट बॉन्ड के माध्यम से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो जो हमारा इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर जिसे हम प्योर सेमीकंडक्टर के नाम से भी जानते हैं, इसे one ratio ten to the power ten के फॉर्म में हम क्या कर सकते हैं, इतना हद तक शुद्ध हम इसे बना सकते हैं। ठीक है, तो ये तो शुद्धि है, इसमें किसी प्रकार की अशुद्धि नहीं मिली होती है, ये चीज़ हम समझ के चलेंगे। ठीक है, तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर एक ऐसा सेमीकंडक्टर है जिसमें कोई भी इम्प्योरिटी नहीं मिली होती है। ठीक है, इसमें क्या होता है, ये जो सेमीकंडक्टर होता है ना, ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर पे, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ये एब्सोल्यूट को क्या बोला जाता है, परम शून्य ताप पर। तो परम शून्य ताप, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर जो है, या फिर परम शून्य ताप पर यह सेमीकंडक्टर इंसुलेटर की तरह क्या करता है, बिहेव करता है। अब परम शून्य ताप कितना होता है, जीरो केल्विन, या इसी को क्या बोलते हैं, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव वन फाइव डिग्री सेल्सियस बोलते हैं। ठीक है, तो इतने कम टेम्परेचर पे या फिर माइनस उतने, माइनस कितना आपका, माइनस दो सौ तिहत्तर दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये हमारा क्या है, परम शून्य ताप है। इसी को केल्विन में बदलेंगे तो जीरो केल्विन आ जाएगा, ठीक है। तो परम शून्य ताप पर ये पाया गया कि प्योर सेमीकंडक्टर या फिर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में किसी प्रकार की कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन और होल्स जो है नहीं होते हैं, या फिर कोई भी चार्ज कैरियर नहीं होते हैं। चार्ज कैरियर को ही फ्री इलेक्ट्रॉन और होल्स बोला जाता है। अभी होल्स क्या होता है आगे आपको बताएंगे, क्योंकि सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन और होल दोनों के कारण करंट क्या करती है, फ्लो करती है, वो चीज़ आगे आपको बताया जाएगा। तो परम शून्य ताप एक ऐसा टेम्परेचर है जिस पर सेमीकंडक्टर इंसुलेटर की भांति व्यवहार करता है। इंसुलेटर मतलब कुचालक की भांति, इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करती है। परम शून्य ताप आपका कितना होता है, जीरो केल्विन। इसी को माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस के नाम से भी क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। अब कारण क्या है कि ये इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। इंसुलेटर की तरह बिहेव इसलिए करता है क्योंकि जीरो केल्विन पर जो है, जीरो केल्विन टेम्परेचर पर इसमें जो कोवैलेंट बांड होते हैं ना, वो बहुत मजबूती के साथ बंधे होते हैं। तो बहुत मजबूती के साथ बंधे हुए होने के कारण जो है कोई भी क्रिस्टल में फ्री चार्ज कैरियर नहीं होता है। चार्ज कैरियर का मतलब ना तो इलेक्ट्रॉन फ्री होता है ना तो होल फ्री होता है, ठीक है, जिसकी वजह से इसमें धारा का प्रवाह हो सके। तो भाई अब इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, होल फ्री होगा, तभी तो उसकी कंडक्टिविटी बढ़ेगी। अब जीरो केल्विन टेम्परेचर है तो उस कंडीशन में कोवैलेंट बांड काफ़ी मजबूती के साथ क्या रहेंगे, बंधे रहेंगे। तो उस कंडीशन में उसमें कोई भी करंट नहीं फ्लो करती क्योंकि कोई भी चार्ज कैरियर फ्री नहीं होता है, ठीक है। ये चीज़ है, ये हमारा इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर हुआ है। अब जैसे ही जैसे टेम्परेचर को हम बढ़ाते हैं और टेम्परेचर का मान कितना कर देते हैं, सामान्य टेम्परेचर तक कर देते हैं। सामान्य टेम्परेचर का मतलब 25 डिग्री सेल्सियस या फिर आप कह सकते हैं कि 300 केल्विन, ठीक है। तो जैसे ही टेम्परेचर हम बढ़ाते हैं तो 25 डिग्री सेल्सियस या फिर 300 केल्विन पर, 300 केल्विन टेम्परेचर पर ये पाया गया कि इसमें ten to the power nine atoms में से एक एटम्स का बांड क्या हो जाता है, टूट जाता है। मतलब आप ये समझ के चलिए कि कुछ बांड इसमें क्या हो जाते हैं, कुछ कोवैलेंट बांड जो कमज़ोर होते हैं वो टूट जाते हैं, ठीक है। तो टूट जाने की वजह से जो है इलेक्ट्रॉन और होल क्या होते हैं, फ्री होते हैं, चार्ज कैरियर फ्री होते हैं, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत करंट उसमें क्या करती है, फ्लो करती है। या फिर आप कह सकते हैं कि सामान्य टेम्परेचर पर कुछ कंडक्टिविटी सेमीकंडक्टर की क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। समझ में आया? सामान्य टेम्परेचर पर जीरो केल्विन पर। लेकिन जैसे ही टेम्परेचर और ज़्यादा इंक्रीज किया जाता है तो टेम्परेचर इंक्रीज करने से क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज करने से क्या होता है, बॉन्ड और ज़्यादा टूटने लगते हैं। कौन से बॉन्ड? कोवैलेंट बॉन्ड और ज़्यादा क्या होने लगते हैं, टूटने लगते हैं, जिसकी वजह से ढेर सारे इलेक्ट्रॉन और ढेर सारे होल्स क्या होते हैं, फ्री होते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन और होल्स फ्री होते हैं तो उस कंडीशन में चार्ज कैरियर की संख्या बढ़ जाती है, जिससे उसकी कंडक्टिविटी और बढ़ जाती है, ठीक है। तो टेम्परेचर बढ़ने से जो है, टेम्परेचर बढ़ने से कंडक्टिविटी बढ़ रही है। किसकी? टेम्परेचर बढ़ने से कंडक्टिविटी सेमीकंडक्टर की क्या हो रही है, बढ़ रही है। कारण क्या है, टेम्परेचर बढ़ेगा, बॉन्ड टूटेगा, इलेक्ट्रॉन और होल्स फ्री होंगे, जिसकी वजह से कंडक्टिविटी बढ़ेगी। तो कंडक्टिविटी बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस क्या होगा, घटेगा, सिंपल सी बात है। तो अगर टेम्परेचर बढ़ने से कंडक्टिविटी बढ़ रही है, रेजिस्टेंस घट रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि semiconductor negative temperature coefficient का होता है। मतलब इसका जो प्रतिरोध ताप गुणांक होता है वो निगेटिव होता है, क्योंकि इसका टेम्परेचर बढ़ाने पे इसका रेजिस्टेंस क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि इंट्रिंसिक सेमी या फिर सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर का टेम्परेचर, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का टेम्परेचर बढ़ाने से, टेम्परेचर बढ़ाने से कंडक्टिविटी क्या होती है, कंडक्टिविटी हमारी बढ़ती है और रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस हमारा क्या होता है, घटता है। अब कंडक्टिविटी बढ़ रही तो रेजिस्टिविटी आप कह सकते हैं, या फिर अगर रेजिस्टिविटी घटेगी तो रेजिस्टेंस भी हमारा क्या होगा, घटेगा। तो यही कारण है कि हमारा जो सेमीकंडक्टर होता है वो निगेटिव टेम्परेचर कॉफिशिएंट का होता है। निगेटिव टेम्परेचर कॉफिशिएंट का मतलब यह है कि टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस इसका क्या होगा, कम होगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पर लिखेंगे कि इसलिए इसका, इसका प्रतिरोध ताप गुणांक, प्रतिरोध ताप गुणांक निगेटिव होता है, निगेटिव होता है। इसका प्रतिरोध ताप गुणांक क्या होता है, निगेटिव होता है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस घट रहा है। तो जितने भी सेमीकंडक्टर मटेरियल्स हैं, इंसुलेटर्स हैं और क्या कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट लिक्विड हैं, उन सब का टेम्परेचर कॉफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस या प्रतिरोध ताप गुणांक क्या होता है, निगेटिव होता है, ठीक है। हालांकि मैं सेमीकंडक्टर के बारे में अभी बात करूंगा, वो सब तो आगे का टॉपिक है।
तो इसका क्या होता है, निगेटिव होता है। कारण क्या है, टेम्परेचर बढ़ने से कोवेलेंट बॉन्ड टूटा, कंडक्टिविटी बढ़ी, इसका रेजिस्टेंस घटा, इस वजह से इसका प्रतिरोध ताप गुणांक क्या होता है, निगेटिव होता है। तो जर्मेनियम और सिलिकॉन का जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस होता है वो क्या होता है, निगेटिव होता है, ठीक है, ये चीज़ है। तो इस तरीके से आप टेम्परेचर की डिपेंडेंसी भी समझ सकते हैं कि टेम्परेचर के से क्या होता है, प्रभावित होता है। टेम्परेचर बढ़ाने से इसका रेजिस्टेंस क्या होता है, घटता है, ठीक है। और इसमें इलेक्ट्रॉन और होल क्या होते हैं, फ्री होते हैं, जिसकी वजह से उसकी कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। दूसरी बात क्या है, अब इसमें होल्स वगैरह क्रिएट होते हैं, उसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा। तो थोड़ा इसके बारे में देख लेते हैं, लिख लीजिए, फिर उसके बाद फिगर वगैरह बना के मैं आपको क्या करूँगा, समझाऊंगा। देखिए, वह सेमीकंडक्टर जिसमें केवल मूल पदार्थ के ही एटम्स हों, अर्थात प्योर सेमीकंडक्टर को इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं, जैसे जर्मेनियम और सिलिकॉन। मतलब क्या है कि वह सेमीकंडक्टर जिसमें केवल मूल पदार्थ के ही परमाणु हों, अर्थात प्योर सेमीकंडक्टर। मूल पदार्थ के परमाणु मतलब कोई क्रिस्टल हमने लिया, जैसे ये कोई क्रिस्टल है, सेमीकंडक्टर का मान लीजिए क्रिस्टल है, तो सेमीकंडक्टर कौन सा सेमीकंडक्टर है, सिलिकॉन का है। तो इस पूरे क्रिस्टल में जो है केवल और केवल किसके एटम्स होंगे, सिलिकॉन के एटम्स होंगे। समझ में आया? तो ये क्या कहलाएगा, निज अर्धचालक या प्योर सेमीकंडक्टर कहलाएगा। समझ में आया? तो जैसे जर्मेनियम और सिलिकॉन हो गया। अब परम शून्य ताप पर यह सेमीकंडक्टर इंसुलेटर की तरह व्यवहार करता है। इंसुलेटर मतलब कुचालक, ठीक है। ये परम शून्य ताप कितना होता है, जीरो केल्विन। अब जीरो केल्विन जो है आपका, इसे आप माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस के नाम से भी क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं, क्योंकि इस टेम्परेचर पर क्रिस्टल में कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। देखिए, इस टेम्परेचर पर जीरो केल्विन पर या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन पर कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होता है, कोई भी होल भी नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन्स भी नहीं होता है, क्योंकि इस कंडीशन में बॉन्ड बहुत मजबूती के साथ क्या हुए रहते हैं, बंधे रहते हैं। परंतु सामान्य टेम्परेचर पे, देखिए ये चीज़ आपको बता दिया गया है, परंतु सामान्य टेम्परेचर पर मतलब 300 केल्विन पर कुछ कोवैलेंट बॉन्ड, कोवैलेंट बॉन्ड टूटने से, कोवैलेंट बॉन्ड के टूटने से इलेक्ट्रॉन होल पेयर उत्पन्न होते हैं। मतलब क्या है कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर या फिर 300 केल्विन टेम्परेचर पर यह पाया गया कि कुछ बॉन्ड क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। जब बॉन्ड टूटेगा तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा, और जहाँ से इलेक्ट्रॉन हटेगा वहाँ पर एक खाली स्थान होता है, और उसी खाली स्थान को हम होल के नाम से जानते हैं, और उस होल को पॉजिटिव चार्ज क्या किया जाता है, माना जाता है। जैसे मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉन हमारे, एक इलेक्ट्रॉन ए है और एक इलेक्ट्रॉन ए है, एक कोवैलेंट बॉन्ड के माध्यम से क्या हुए हैं, बंधे हुए हैं, एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ पे है और एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ पे है। सहसंयोजक बंध, सहसंयोजक बंध के लिए दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत पड़ती है। ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ सहसंयोजक बंध क्या करेगा, बनाएगा, ठीक है। वो सब तो आप केमिस्ट्री में पढ़े होंगे, तो इतना डिटेल में हमको बताने की ज़रूरत नहीं है। अब जैसे अगर ये बॉन्ड क्या हो गया, टूट गया। जब ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन हट जाएगा। अब ये इलेक्ट्रॉन हट करके कहाँ पर चला गया, क्रिस्टल में चला गया। अभी तो वैलेंस बॉन्ड में था ना, अभी क्या था, सबसे बाहरी कक्षा में या फिर किसी कक्षा में होगा, और कोवैलेंट बॉन्ड के माध्यम से क्या रहता है, बंधा रहता है। तो अभी तो बॉन्ड के माध्यम से बंधा हुआ था, लेकिन अब बॉन्ड क्या हो गया, टूट गया। तो इलेक्ट्रॉन जो है उस कक्षा से कहाँ निकल गया, बाहर निकल गया, क्रिस्टल में चला गया। तो अब यहाँ पर एक खाली स्थान बचा कि नहीं, तो इस खाली स्थान को ही हम क्या बोलते हैं, होल बोलते हैं, और होल को पॉजिटिव माना जाता है। भाई इलेक्ट्रॉन जहाँ जा कर के कहाँ पर स्टेबल होता है, जहाँ पर पॉजिटिव होगा वहीं पर क्या होगा, स्टेबल होगा, रुकेगा। <coughs> तो ये क्या है, हमारा पॉजिटिव माना जाता है। तो यही इसी को होल बोला जाता है, इसी को क्या बोला जाता है, होल। तो अगर एक बॉन्ड टूट रहा है तो इलेक्ट्रॉन होल पेयर उत्पन्न होगा, मतलब ये दो हो रहे हैं ना, तो इसलिए पेयर बोला जा रहा है। तो इलेक्ट्रॉन होल पेयर क्या होगा, उत्पन्न होगा। तो वही यहाँ पर लिखा गया है कि परंतु सामान्य टेम्परेचर या 300 केल्विन पर कुछ कोवैलेंट बॉन्ड के टूटने से इलेक्ट्रॉन होल पेयर क्या होता है, उत्पन्न होता है, जिससे कंडक्टिविटी कुछ क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। जब कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी तो धारा भी उसमें थोड़ा बहुत प्रवाहित होने लगेगी, क्योंकि जीरो केल्विन पर तो उसमें धारा प्रवाहित हो नहीं रही थी, क्योंकि वो इंसुलेटर की तरह बिहेव कर रहा था। लेकिन सामान्य टेम्परेचर पर कुछ कंडक्टिविटी बढ़ गई बॉन्ड टूटने की वजह से। अब इलेक्ट्रॉन होल पेयर का बनना थर्मल जनरेशन कहलाता है। अब देखिए ये जो बॉन्ड टूटा है ये किसकी वजह से टूटा है, टेम्परेचर की वजह से। तो टेम्परेचर जब बढ़ाते हैं तो कोवैलेंट बॉन्ड में खिंचाव पैदा होता है, जिसकी वजह से वो टूट गया। टूटने की वजह से इलेक्ट्रॉन यहाँ से क्या हो गया, हट गया। तो ये किसकी वजह से हुआ, थर्मल एनर्जी के कारण हुआ, टेम्परेचर के कारण हुआ। तो इसी वजह से थर्मल जनरेशन बोला जाता है। इलेक्ट्रॉन होल पेयर का बनना जो है थर्मल जनरेशन कहलाता है। और जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा उतने ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होल पेयर क्या होंगे, प्रोड्यूस होंगे। तो कंडक्शन बॉन्ड में तथा हो, देखिए बॉन्ड टूटने से उत्पन्न फ्री इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बॉन्ड में, अब जो बॉन्ड टूटा हुआ है, ठीक है, अभी इलेक्ट्रॉन यहाँ पर था तो वो वैलेंस बॉन्ड में था, लेकिन जब बॉन्ड टूट गया तो बॉन्ड टूटने के बाद इलेक्ट्रॉन क्रिस्टल में चला जाएगा बाहर, वो घूमने के लिए अब स्वतंत्र हो जाएगा, तो वो किस में पहुंच गया, कंडक्शन बॉन्ड में। समझ में आया? तो बॉन्ड टूटने से उत्पन्न फ्री इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बॉन्ड में तथा होल वैलेंस बॉन्ड में होता है। होल हमेशा वैलेंस बॉन्ड में ही होता है, होल कभी मूव नहीं करता हुआ है, लेकिन मूव करता हुआ प्रतीत होता है। आगे कैसे होता है ये चीज़ को हम आगे आपको क्या करेंगे, बताएंगे, ठीक है।
तो होल हमेशा कहाँ पर रहेगा? वैलेंस बॉन्ड में। और इलेक्ट्रॉन जब बॉन्ड टूटेगा तो किसमें जाएगा? वो कंडक्शन बॉन्ड में जाएगा। जैसे अगर हम वैसे बना करके दिखाएं, जैसे ये सी बी है और ये हमारा क्या है, वी बी है। अब इसमें जो बांड बना रहता है, जो बांड बना रहता है वो वी बी में रहता है। तो यहाँ से क्या हुआ, एक बांड टूट गया। जब यहाँ से एक बांड टूट गया तो एक इलेक्ट्रॉन क्या होगा, फ्री होगा। तो यहाँ पर एक खाली स्थान होगा जिसे होल के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। अब इलेक्ट्रॉन कहाँ पर पहुँच गया, यहाँ पर पहुँच गया कंडक्शन बांड में। समझ में आया, इलेक्ट्रॉन कहाँ पर पहुँचा, कंडक्शन बांड में पहुँच गया। तो जो फ्री इलेक्ट्रॉन होगा हमेशा कंडक्शन बांड में रहेगा और जो होल होगा हमेशा वैलेंस बांड में रहेगा। तो वही चीज़ यहाँ पर क्या किया गया है, लिखा गया है। तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में कंसंट्रेशन, हाँ एक चीज़ और, अब इसमें देखिए अगर एक बांड टूटेगा तो एक इलेक्ट्रॉन फ्री होगा और एक होल क्रिएट होगा। अगर दो बांड टूटेगा तो दो इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, दो होल क्रिएट होगा। इसी प्रकार तीन बांड टूटेंगे तो तीन इलेक्ट्रॉन तीन होल फ्री होंगे। इसका मतलब क्या है कि इसमें concentration of electron is equal to concentration of क्या होता है, होल होता है। मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन और होल की संख्या क्या होती है, आपस में बराबर होती है। समझ में आया? अगर बांड टूट रहा है, अगर बांड क्या हो रहा है, टूट रहा है, तो हमेशा इसमें इलेक्ट्रॉन और होल की संख्या क्या होगी, बराबर होगी। तो कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन का मतलब यहाँ पे है इलेक्ट्रॉनों की संख्या और होल की संख्या। तो जितने बांड टूटेंगे उतने ही ज़्यादा होल क्रिएट होंगे, उतने ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन क्रिएट होंगे बराबर संख्या में, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में ये होता है, क्या होता है, concentration of free electron is equal to concentration of hole. मतलब concentration of electron is equal to concentration of hole. तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या इस सेमीकंडक्टर में होल की संख्या से क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जानना क्या था, ज़रूरी था। जब इलेक्ट्रॉन अपने बांड से टूटता है तो वह एक खाली स्थान बन जाता है वहाँ पर, तो वहाँ पर जो है एक खाली स्थान बन जाता है जिसे होल कहते हैं। अब देखिए ये चीज़ बार बार आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे बांड था, बांड टूटा, इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बांड में चला गया, तो यहाँ पर एक होल क्या हो गया, क्रिएट हो गया, ठीक है। होल हमेशा वैलेंस बांड में ही होगा क्योंकि होल गति नहीं करता है, लेकिन गति करता हुआ प्रतीत होता है। ये चीज़ जब क्रिस्टल संरचना में आपको बना, बता, बनाएंगे तब आपको क्या करेंगे, बताएंगे। तो होल होल कहते हैं, इस पर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। बाकी तो इसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ क्या होता है, निगेटिव होता है। यहाँ पर देखिए कंसंट्रेशन, एन क्या है, इलेक्ट्रॉनों का कंसंट्रेशन, पी क्या है, होल का कंसंट्रेशन, और is equal to intrinsic concentration, ठीक है। इंट्रिंसिक कंसंट्रेशन के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। अभी तो फिलहाल इसमें इतना जानना क्या है, ज़रूरी है। इसमें कुछ चीज़ें और हैं, जैसे टेम्परेचर के बढ़ने से क्या होता है, क्या नहीं होता है, ये सारी चीज़ें तो मैंने लगभग आपको बता ही दिया जो मेन मेन चीज़ था। अभी इसका कुछ कॉन्सेप्ट आपको फिगर बना करके मैं समझाऊंगा और वो चीज़ मैं अगले लेक्चर में क्या करूँगा, समझाऊंगा। बाकी इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। होल पेयर उत्पन्न होते हैं, यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो रहा है, तो यहाँ पर होल पेयर उत्पन्न होते हैं, होते हैं, ठीक है। दिखाई नहीं दे रहा था, इस वजह से हमको आगे बढ़ा दिए हैं। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद। अगर इसमें जो चीज़ मान लीजिए हम नहीं लिखे होंगे तो उसे आप अपने से भी क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। मैंने इसके कॉन्सेप्ट को क्या कर दिया, समझा दिया। अभी इसकी क्रिस्टल संरचना हमने आपको नहीं बताई है और कुछ टॉपिक और हैं इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में, जो अगले लेक्चर में मैं क्या करूँगा, लिखवाऊँगा भी और समझाऊँगा भी, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद।